Hello everyone, I am Gitanshi Aditya और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारी सेमेस्टर टू की जो इंग्लिश की बुक है उसका chapter number two, I found a tiny starfish. So आप सभी जल्दी से अपनी अपनी इंग्लिश की बुक निकाल कर रखें, ठीक है। हम पढ़ेंगे I found a tiny starfish, मुझे एक छोटी सी starfish मिली। इस पोएम का नाम है, ये एक पोएम है जिसे हम पढ़ने वाले हैं। इसके जो राइटर हैं वो हैं डेल एंड डॉट्स, ठीक है। इसकी राइटर या इसके राइटर का नाम है डेल एंड डॉट्स। तो देखो, सबसे पहले आ जाओ पेज नंबर 29 पे, जो कि है take off. Read the conversation given below, discuss among your peers the advantages and disadvantages of caging animals. देखो यहाँ पे टेक ऑफ में ना एक छोटी सी स्टोरी दी गई है जिसमें दो फिश आपस में बात कर रही हैं, ठीक है। एक जो है ना वो एक एक्वेरियम में रहती है, मतलब एक्वेरियम आप जानते हो ना, लोग अपने अपने घर में रखते रह, रखते हैं जिसे। और एक जो है ना वो एकदम फ्री जो पॉन्ड जिसमें रहते हैं उसमें रहती है। एक एक्वेरियम में, एक पॉन्ड में, ठीक है। उन दोनों जब आपस में बातें करते हैं तो क्या बातें कर रहे होंगे, ये जो है यहाँ पे एक स्टोरी के रूप में दी गई है, तो उस स्टोरी को हम पढ़ेंगे। तो देखो, fish in the aquarium, hello, you are a very lucky animal. जो एक्वेरियम वाली फिश है ना वो कहती है कि हेलो, तुम एक बहुत ही लकी एनिमल हो, मतलब ना तुम बहुत ज़्यादा ना लकी हो, अ, तुम्हें तुम्हारे पास क्या बोलना चाहिए, तुम्हारी किस्मत बहुत अच्छी है। तो फिश इन द पॉन्ड, जो पॉन्ड में तालाब में रहने वाली फिश है वो क्या बोलती है, what why do you say that. हाँ, तुम ऐसा क्यों कह रही हो। एक्वेरियम वाली फिश, फिश से पॉन्ड वाली फिश पूछती है कि तुम ऐसा क्यों कह रही हो। You are the lucky one because someone feeds you every day. तुम ज्यादा लकी हो मेरे से क्योंकि कोई ना कोई तुम्हें रोज खाना खिलाता है, कुछ ना कुछ खिलाता है। जैसे आप जानते हो ना, जब हम अपने घर में फिश वगैरह रखते हैं या कोई आप जानवर कछुआ जिसे टॉर्टोइज कहते हैं, तो हम उसे खाना खिलाते हैं रोज, है ना। तो पॉन्ड वाली फिश बोलती है कि तुम तो बहुत लकी हो, तुम, तुमको कोई ना कोई रोज खाना खिलाता है। You do not have to catch your own prey, तुम्हें खुद से जाके, अ, अपना खाना पकड़ के लाने की जरूरत पड़ती नहीं है। तो एक्वेरियम वाली फिश देखो क्या बोलती है, but you can swim so freely and dive into the deep waters. लेकिन तुम बहुत ही आराम से तैर सकती हो, फ्री तैर सकती हो, मतलब तुम्हें जहां जाना हो पूरे पॉन्ड में तुम कहीं भी जा सकती हो, यहाँ तक कि तुम पानी में एकदम गहराई तक भी जा सकती हो।
I can only swim back and forth, visiting the corners within the four walls. लेकिन मैं मैं सिर्फ यहाँ से वहाँ तक ही तैर सकती हूँ, क्यों और मैं कहाँ से वापस आ जाती हूँ? तो मैं एक बक्से के अंदर बंद हूँ। एक्वेरियम एक बॉक्स होता है ना, जिसमें चार कोने होते हैं, तो मुझे खाली वॉल्स दिखती हैं, ये वाली वॉल हो चाहे उधर वाली हो चाहे इधर या उधर, तो मैं सिर्फ इतने ही दूर में तैर सकती हूँ। लेकिन तुम तुम एक बड़े से पॉन्ड में तैर सकती हो, ऐसा एक्वेरियम वाली फिश कहती है। फिर ओह at times I hit the glass and my body hurts. कभी कभी तो मैं जाके ग्लास से ही टकरा जाती हूँ और उसके बाद फिर मुझे बहुत दर्द होने लगता है, ऐसा एक्वेरियम वाली फिश कहती है। तो पॉन्ड वाली फिश क्या कहती है? What about the safety you enjoy? लेकिन तुम अपनी सेफ्टी के बारे में क्या कहना चाहोगी? यहाँ तो तुम बहुत सुरक्षित हो। फिश जो है पॉन्ड वाली फिश बोलती है तालाब वाली कि तुम तो वहाँ पे बहुत ज्यादा सुरक्षित हो, एक्वेरियम में तुम बंद हो, ठीक है मैं मानती हूँ, लेकिन तुम वहाँ पे सुरक्षित हो। No other bigger animal is going to eat you up. कोई भी बड़ा एनिमल तुम्हें वहाँ खाएगा नहीं, क्योंकि वहाँ पे देखना एक जैसी ऐसी फिशेस रहती है जो कि आपस में तैरते रहती है और एक ही टाइप की रहेंगी और जो कि अपने से छोटे जानवर खाती है, है ना। तो जब कोई पॉन्ड में रहता है तो अगर ये छोटी सी फिश है तो उसे कोई बड़ी फिश खा जाएगी ना। तो वो बोलती है कि तुम तो एक्वेरियम के अंदर बहुत सुरक्षित रहती हो क्योंकि तुम्हें डर नहीं रहता कि कोई आके तुम्हें खा जाएगा तुमसे बड़ा, लेकिन मुझे मुझे तो यहाँ पे कोई भी खा सकता है। फिर एक्वेरियम वाली फिश बोलती है, But if there is a chance, I wish to swim under the bright sun and enjoy the rich oxygen in the pond filled with green plants. तो एक्वेरियम वाली फिश बोलती है लेकिन अगर मुझे कभी चांस मिले तो मैं ये चाहूँगी कि मैं जो है ना मतलब एकदम खुले पानी में तैर सकूँ, जहाँ पे मेरे पर सूरज की रोशनी पड़े और मैं जो है पॉन्ड में रहने वाला जो रिच ऑक्सीजन है, नेचुरल जो ऑक्सीजन है उसे ब्रीद कर सकूँ, साथ में ग्रीन ग्रीन जो रियल वाले प्लांट्स हैं जो पानी के अंदर रहते हैं उसे देख सकूँ। I miss the cold waters of the night and the reflection of the moon and the stars on my skin. मैं बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ क्या को, तो रात को जब रात हो जाती है और पानी जो है पॉन्ड का ठंडा हो जाता है उसे मैं बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ। साथ में जब मून की रिफ्लेक्शन पड़ती है, ठीक है, चाँद की जो परछाई पड़ती है पानी पे और स्टार्स की, उसके उसे भी अपने ऊपर देखने के लिए बहुत ज़्यादा मिस करती हूँ, ऐसा फिश कहती है एक्वेरियम वाली, ठीक है। तो देखो यहाँ पे दो फिश, एक जो है वो बंदिश में रहती है, एक जो है वो एक पिंजड़े में बंद है एक्वेरियम, ठीक है, लेकिन उसे ऐसा लगता है कि वो बंद है, और एक जो है वो पॉन्ड में रहती है, उसे लगता है कि एक्वेरियम में ही रहना ज़्यादा अच्छा है। तो आपको, आप अपने आप से सोचो क्या अच्छा है, किसी को भी बंद करके रख दिया जाए क्या वो अच्छी बात है?
नहीं है। अगर हमें भी कोई बंद करके रख दे तो हमें बहुत बुरा लगेगा, बहुत खराब लगेगा। इसी इसी तरीके से ये जो फिश है वो भी जब एक्वेरियम के अंदर है तो उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा। जो तालाब वाली है ना, उसे लगता है कि अभी वो बंद है नहीं, तो उसे लगता है कि बंद रहना बहुत अच्छा है। लेकिन जब वो भी रहेगी बंद तो उसे भी थोड़े दिन में ही लगने लगेगा कि उसने क्या खो दिया है। किसी को भी ना बंदिश में रहना पसंद नहीं होता। हर कोई चाहता है कि वो आज़ाद रहे। यहाँ तक कि प-, चाहे वो छोटे एनिमल्स हो या बर्ड्स हो या कोई भी और जानवर हो, ठीक है। तो हमें कभी भी ना जानवरों को तंग नहीं करना चाहिए और ना ही उन्हें कैद करके रखना चाहिए, हमें उन्हें फ्रीली छोड़ देना चाहिए। तो चलो अब हम ये पोएम शुरू करते हैं। Now let's read a wonderful poem on a tiny starfish. हम अब हम एक बहुत ही अच्छी पोएम पढ़ने वाले हैं एक छोटी सी starfish के बारे में। I found a tiny starfish in a tide pool by the sand. I found a tiny starfish and I put him in my hand. An itty bitty starfish, no bigger than my thumb, a wet and golden starfish belonging to no one. I thought that I would take him from the tide pool by the sea and bring him home to give you a loving gift from me. But as I held my starfish, his skin began to dry. Without his special seaside home, my gift for you would die. I found a tiny starfish in a tide pool by the sea. I hope whoever finds him next will leave him there like me. And the gift I have saved for you, the best I can give, I found a tiny starfish, and for you I let him live. देखो, ये एक पोयम है जिसमें एक starfish की बात की गई है। यहाँ पे देखो पोएट क्या बोलते हैं, I found a tiny starfish, मुझे एक छोटी सी starfish मिली। starfish ना ऐसी दिखती है, देखो वो उसका जो बनावट है वो ऐसी दिखती है, इस टाइप की कुछ, ठीक है, ऐसी रहती है, उसकी दो आंखें रहती हैं। ये एक starfish है, क्योंकि वो स्टार जैसे दिखती है इसलिए इसे starfish कहा जाता है। तो ये जो starfish है ना, वो पोएट को एक दिन एक बीच पे मिली, ठीक है। तो I found a tiny starfish in a tide pool by the sand. जब क्या होता है कि जब ना बहुत ज्यादा पानी की लहरें उठ जाती है ना, तो वो जब जाके किसी चट्टान से टकरा जाती है, तो मान लो कहीं पे कोई पानी जो है, अ, इकट्ठा हो गया। जब आप बीच पे जाओगे तो देखो कि बहुत सारे रॉक्स रहते हैं और उनके आसपास ना पानी के छोटे-छोटे पूल बने होते हैं।
ठीक है, मतलब थोड़ा थोड़ा पानी वहाँ इकट्ठा हो जाए रहता है। और कभी कभी ना जब पानी ऐसे लहरें जो है उठ के आती है ना, तो ये जो छोटी छोटी फिशेज है वो भी उस पानी में आ जाती है। मान लो यहाँ पे रॉक्स है, इधर आपका समुद्र है, यहाँ पे कोई रॉक है, यहाँ पे कोई रॉक है, और यहाँ पे बहुत तेजी से कोई लहर आई तो फिर वो यहाँ पे पानी इकट्ठा हो गया, साथ में कोई starfish भी आ गई या कोई और फिश आ गई छोटी, तो वो लोग यहीं इकट्ठा रह के यहीं रह जाते हैं। ठीक है, तो पोइट बोलते हैं कि मैंने, मुझे एक छोटी सी starfish मिली ऐसे ही एक टाइड पूल में। ये जो है ना पानी जब उठ के आता है और रॉक्स के बीच में आके इकट्ठा हो जाता है, उस जगह को मतलब लहरों के उठने के कारण जो पूल बन जाता है पानी का, उसे ही टाइड पूल कहा जाता है। तो उसे बीच पे एक ऐसा ही टाइड पूल मिला और वहां पे उसे एक छोटी सी starfish मिली। और उसने क्या किया, उस starfish को अपने हाथ में उठा लिया। ठीक है, उन्हें वो starfish दिखी तो उन्होंने उसे अपने हाथ में उठा लिया। An itty bitty starfish no bigger than my thumb. वो एक छोटी सी starfish थी। इट्टी बिट्टी मतलब होता है बहुत ही छोटी सी, और वो जो है ना वो बोलते हैं कि मेरे अंगूठे से बड़ी नहीं थी, मतलब मेरा जो अंगूठा है ना उतनी ही बड़ी वो starfish भी थी। A wet and golden starfish, वो गीली थी, ठीक है, और गोल्डन थी, ठीक है, गोल्डन कलर की starfish थी, और वो किसी की भी नहीं थी। ठीक है, पानी में starfish थी, वो उसे मिल गई, तो उसने सोचा कि ये तो किसी की नहीं है, अब ये मेरी है। फिर I thought that I would take him from the tide pool by the sea and bring him home to give you a loving gift from me. अब पोइट बोलते हैं कि ना मैंने ये सोचा कि मैं इसे घर ले जाऊं, ठीक है, इस टाइड पूल से निकाल के जो कि सी के पास था, मैं इसे घर ले जाऊं और तुम्हें गिफ्ट कर दूं। यहाँ पे ना वो किसी पर्सन की बात कर रहे हैं, किसी इंसान की बात कर रहे हैं जिसे वो उस, अ, starfish को गिफ्ट करना चाहते थे कि ये starfish लो तुम रख लो, बड़े प्यार से गिफ्ट देना चाहते थे। तो वो सोचे कि चलो एक काम करता हूँ, यहाँ से इस टाइड पूल से उठा के मैं इसे घर ले जाता हूँ और तुम्हें गिफ्ट में दे दूंगा। हमें यहाँ पे पता नहीं है कि किसके बारे में बात हो रही है, ठीक है, लेकिन वो किसी को गिफ्ट देना चाहते थे। फिर but as I held my starfish his skin began to dry. लेकिन जैसे ही मैंने उसे पानी से बाहर निकाला, थोड़ी देर रखा, तो उसकी जो स्किन थी ना वो सूखने लगी। ठीक है, पहले वो वेट थी, गीली थी, फिर वो उसकी जो स्किन थी वो सूखने लगी। His skin began to dry. Without his special seaside home, my gift for you would die. और उसके जो स्पेशल होम है, ठीक है, जैसे वो कहाँ रहती है, सी में रहती है, पानी में रहती है, और अगर मैं उसे पानी से बाहर निकाल दूं तो वो वैसे ही मर जाएगी। तो मैं जो तुम्हें गिफ्ट देना चाहता हूँ, ऐसा बोल रहे हैं, वो तो पहले ही मर जाएगा, घर पहुंचने से पहले ही। तो यहाँ पे देखो पोइट जो है ना वो बच्चों के बारे में बात कर रहे हैं कि मैं सोच रहा था एक किसी बच्चे की ऐसे बात कर रहे हैं वो जो उनकी शायद घर पे होगा, और वो एक नॉर्मल से बच्चों को दिखाने की बात कर रहे हैं कि मैं एक starfish आप लोगों को अगर दिखाऊं तो अगर आप कोई starfish देखना चाहो, हाँ, और मैं सोचूं कि मैं उसे घर ले आऊंगा, तो वो घर लाने से पहले ही खत्म हो जाएगी, वो ऐसा बोल रहे हैं।
फिर I found a tiny starfish in a tide pool by the sea. I hope whoever finds him next will leave him there like me. तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने डिसाइड किया कि अगर मैं इसे घर लेके जाता हूँ तो वो मर जाएगी, है ना, तो फिर हमारा जो गिफ्ट जो मैंने आपके लिए सोच रखा है वो तो किसी काम का ही नहीं रहेगा। इसीलिए वो बोले कि मैंने एक Tiny starfish तो पाई, लेकिन मैंने उसे वहीं छोड़ दिया और मैं चाहता हूँ कि जो भी उसे दोबारा देखे, मान लो कोई और आया वहां पे और उसे वो starfish मिल गई, तो वो चाहते हैं कि वो भी उसे वहीं छोड़ दें ताकि वो जिंदा रहे, जो starfish है वो जिंदा रहे। फिर और वो भी उसे वहीं छोड़ दे। फिर and the best gift I have saved for you, और जो तुम्हें मैंने सबसे अच्छा तोहफा जो दिया है वो क्या है? The best I can give, I found a tiny starfish and for you I let him live. और मैंने आपको सबसे अच्छा तोहफा उसे घर ना लाके भी क्या दिया है, तो मैं मुझे एक starfish मिली और मैंने उसे वहीं छोड़ दिया। क्यों छोड़ दिया? ताकि जब आप वहां पे आओ, जब आप कभी किसी बीच पे जाओ तो आप उसे देख सको। मान लो आप कभी कहीं बीच पे जाते हो, बहुत सारे लोगों, टाइड पूल तो हर जगह है, लोग अगर ऐसे ही करने लगे कि उसे उठा उठा के अपने घर ले गए, तो क्या लोगों को वो देख पाएगा? क्या आप उसे देख पाओगे? तो वो यही बोल रहे हैं कि मैंने उसे जीने दिया, वहीं पे रहने दिया, ताकि जब भी आप लोग कभी उस बीच पे जाओ या किसी भी बीच पे जाओ तो आप उसे वहां पे देख सको और उसको देख के आपको अच्छा लगे कि हाँ हमने एक starfish को देखा है जो कि बहुत ही सुंदर है। ठीक है, तो वो यही बोलते हैं कि कभी भी हमें किसी को उठा के अपने घर या केज में, पिंजड़े में रखने के लिए सोचना नहीं चाहिए, जैसे वो फिश इन the aquarium वाली स्टोरी थी। और साथ में अगर आप किसी भी आ, किसी भी मतलब जानवर को उसके घर से अलग करोगे तो उसे अच्छा नहीं लगेगा, किसी को अच्छा नहीं लगेगा। तो जैसे यहाँ पे वो पोएट क्या करने की सोच रहे थे, वो उसे वहां से उठा के अपने घर ले जाना चाह रहे थे। फिर उन्हें ऐसा लगा कि उनकी उसकी जो स्किन थी वो ड्राई होने लगी, वो अपने आप ही सूखने लगा और हो सकता है वो थोड़ी देर में मर जाता, इसीलिए उन्होंने उसे वहीं छोड़ दिया। तो हमें कभी भी जानवरों को जो है तंग नहीं करना चाहिए और जो है अपने अपने मतलब खुशी के लिए दूसरों को कभी भी तंग नहीं करना चाहिए। ठीक है, यहाँ पे देखो, चलो ये था हमारा poem. Glossary, tide pool, pool areas on rocks by the ocean that are filled with sea water. वही पूल जैसे जो बन जाते हैं रॉक्स की चट्टानों के पास, जो कि सी वाटर से मतलब समुद्र के पानी से भरे होते हैं। फिर इट्टी बिट्टी, टाइनी वेरी स्मॉल, जो बहुत छोटे होते हैं ना, उन्हें इट्टी बिट्टी कहा जाता है। फिर यहाँ पे देखो एक पिंक बॉक्स है, उसमें है there are more than 2000 kinds of starfish but none can survive in fresh water. Hmm लगभग 2000 अलग-अलग टाइप की starfish जो है वो पाई जाती है, लेकिन कोई सी भी फ्रेश वाटर में नहीं रह सकती। उन्हें जिंदा रहने के लिए खारा पानी ही चाहिए, मतलब समुद्र में ही रह सकती है starfish. अगर आप उसे पॉन्ड में ले जाओ तो वो मर जाएगी, अगर आप घर के पानी में ले जाओ तो वो मर जाएगी। इसीलिए इसमें कहा गया है कि अगर आपको starfish को देखना है तो आप उसे समुद्र में ही देख सकते हो, ठीक है। फिर यहाँ पे देखो एंटोनिम्स है, टाइनी मतलब छोटा, तो ह्यूज मतलब बड़ा। फिर वेट, वेट मतलब होता है गीला, तो ड्राई मतलब सूखा। फिर हेल्ड, हेल्ड मतलब पकड़ना, तो रिलीज्ड मतलब छोड़ देना। फिर बेस्ट मतलब सबसे अच्छा, तो वर्स्ट मतलब सबसे बुरा। फिर देखो यहाँ पे ब्राउन बॉक्स है, the starfish lived in blank, aquarium में रहती थी या सी में रहती थी? तो the starfish lived in a sea. इसे रब कर देते हैं, वैसे भी बहुत अच्छी ड्राइंग नहीं थी। चलो तो in a sea. Second brown box है ना ये, the poet didn't care for the starfish, उस पोएट ने starfish की केयर नहीं की। ट्रू या फॉल्स बताओ, की थी ना उन्होंने, तो ये होगा फॉल्स। उन, इसमें लिखा हुआ है कि starfish की केयर नहीं की, तो ये गलत बात है, उन्होंने तो बहुत केयर की थी starfish की। सो ये थे हमारे ब्राउन बॉक्स, जल्दी से लिखो, फिर आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन आंसर में। चलो अब मैं इसे रब कर रही हूँ और हम क्वेश्चन आंसर लिखेंगे। देखो अब हम आ जाते हैं क्वेश्चन आंसर पे। तो पहला है, where did the poet find the starfish? Poet को वो starfish कहाँ मिली थी? तो the poet found the starfish in a tide pool by the sand. ठीक है, टाइड पूल में मिली थी, रेत के किनारे। नेक्स्ट है, where did he put the starfish? उसने starfish को कहाँ रखा? He put the starfish in his hand. उसने उस starfish को अपने हाथ में रखा। फिर how did the poet describe the starfish? Poet ने starfish को कैसे डिस्क्राइब किया था, कैसे बताया था? The poet describes the starfish as tiny, wet and golden. उन्होंने क्या बताया था कि वो छोटी थी, गीली थी और गोल्डन थी। फिर to which part of his body does he compares the starfish? Poet ने अपनी बॉडी के कौन से पार्ट के साथ starfish को कंपेयर किया था? तो he compares the starfish to the size of his thumb. उन्होंने starfish को अपने थंब से कंपेयर किया था कि वह सिर्फ इतनी ही बड़ी थी। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अ, सिक्स्थ है, सिक्स्थ है, to whom do you think the poet wanted to gift the starfish? Give reason for your answer. क्यों आपको ऐसा लगता है, मतलब आपको क्या लगता है कि जो पोएट हैं वो starfish को किसे देना चाहते थे, और आपको रीजन भी बताना है कि वो क्यों वो किसे देना चाहते थे। तो बच्चों को भी दे सकते हैं, जैसे वो बच्चों के लिए लिख रहे थे, या फिर वो किसी और को देना चाहते होंगे। तो ये आपको खुद से सोच के लिखना है, जिसका आपको लगता है मन, जो आपको सही लगता है कि वो शायद हमें देना चाहते हों, तो आप, आ, आप बच्चों को नाम लिख सकते हो, चिल्ड्रन लिख सकते हो। चाहे आपको लगता है कि कोई उनका फेवरेट पर्सन होगा तो आप उनका भी नाम लिख सकते हो, ठीक है। मतलब कोई फेवरेट पर्सन है जो हमें पता नहीं है, तो ये आपको खुद से करना है, ये होमवर्क है। जल्दी से उसमें एच डब्ल्यू डालो, ठीक है। सिक्स वाले में आपको एच डब्ल्यू डालना है। फिर देखो seventh, what happened to the starfish as the poet held him in his hand? Starfish के साथ क्या हुआ जब पोएट ने उसे अपने हाथ पे रखा? तो the as the poet held the starfish in his hand, its skin began to dry. तो जैसे ही पोएट ने starfish को अपने हाथ में रखा, उसकी जो स्किन थी वो सूखने लगी। यही हुआ था ना। फिर eighth, what is the poet's request to the person who finds him next in the tide pool? Poet की क्या रिक्वेस्ट है उस पर्सन से जो कि दोबारा से किसी starfish को टाइड पूल में देखे? वो क्या चाहते थे कि अगर कोई और starfish को टाइड पूल पे देखे तो वो क्या करे? तो the poet's request to the person who finds him next in the tide pool is to leave him there in the sea in its own habitat. Poet की रिक्वेस्ट ये थी कि जो भी अगला इंसान उस starfish को देखे वो मेरी तरह ही उसे वहीं छोड़ दे, उसके ही घर में, उसका जो घर है सी, उसी में उस starfish को छोड़ दे, है ना। फिर why does the poet say that he left the starfish for his favorite person by the sea and was not willing to bring it home? क्यों आपको लगता है कि पोएट ने ऐसा कहा कि उन्होंने starfish को अपने फेवरेट पर्सन के लिए छोड़ दिया है और वो क्यों उसे घर पे नहीं लाना चाहते थे? तो मैंने आपको बताया था ना वो क्यों उसे घर पे नहीं लाना चाहते थे और क्यों उन्होंने अपने फेवरेट पर्सन के लिए उसे छोड़ दिया है। यहाँ पे फेवरेट पर्सन आप, पर्सन आप ही लोग हैं, ठीक है, जो बच्चे हैं, ताकि वो आगे उन्हें देख सकें। हर कोई जब उन्हें घर ले आएगा starfish को तो starfish तो मर जाएंगी क्योंकि वो सी वाटर में ही रह सकती हैं। तो वो फेवरेट पर्सन आप लोगों के लिए उन्होंने वहाँ पे छोड़ दिया ताकि जब भी आप लोग वहाँ पे आओ तो उसे देख सको। तो आपको अपने हिसाब से इस आंसर को लिखना है जैसा आपको सही लगे, ठीक है। तो देखो अब मैं साइड दे रही हूँ, आप लोग इसे लिख लो, पॉज कर लो वीडियो, लिख लो, उसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं।
चलो अब आ जाते हैं वर्कशीट वन पे। वर्कशीट वन पे देखो क्या है। The story of the poem is given in a jumbled form. ये जो पोएम हमने अभी अभी पढ़ी ना, उसकी जो स्टोरी है ना, वो एकदम जम्बल्ड फॉर्म में है, ठीक है, मतलब इधर उधर है। आपको क्या करना है, उस स्टोरी को एकदम सही लाइन में लगाना है, ठीक है। और वो जो पोएट थे उनका जो पहला फेवरेट पर्सन कहाँ था, घर पे पहले किसी को देना चाहते थे, ठीक है, लेकिन घर लाते तो वो starfish मर जाती, तो उन्होंने बाकी लोगों के लिए छोड़ दिया और बाद में वो दूसरे फेवरेट पर्सन की बात कर रहे थे, मतलब आप लोग। तो पहले वो किसे गिफ्ट करना चाहते थे, उनके घर में कोई आ, उनका फेवरेट पर्सन रहा होगा उन्हें, और बाद में उन्होंने वहीं छोड़ दिया ताकि उनके जितने भी फेवरेट पर्सन है वो सब यहाँ आके उस starfish को देख सके। तो अब देखो यहाँ पे ये जो स्टोरी है ना पोएम की, उसे जंबल दिया गया है, मतलब यहाँ पे सेंटेंसेस को इधर उधर कर दिए गए हैं, आपको लाइन वाइज उसे सही सही लिखना है, ठीक है। तो देखो पहला सेंटेंस दिया गया है, उसमें नंबर भी दिया, डाल दिया गया है वन, वो था the poet found a starfish by the tide pool in a sand. तो वहां पे tide pool in a sand में उसको starfish मिली थी और उन्होंने क्या किया, उसे अपने हाथ में उठा लिया। फिर क्या हुआ, तो यहाँ पे जैसे बॉक्सेस बने हुए हैं मैं वैसे ही बना देती हूँ। टोटल यहाँ पे देखो सेवन बॉक्सेस हैं, है ना। Worksheet one, total seven boxes हैं ऐसे, one two three four five six और ये सेवन। पहले वाले में नंबर वन दिया हुआ है। फिर क्या हुआ देखो, तो उसके बाद फिर क्या हुआ, the itty bitty starfish was not as big as his thumb. तो छोटी सी starfish थी वो, उन्होंने बताया था ना, और वो किसी की भी नहीं थी, ऐसा उन्होंने सोचा था। तो ये आप कहाँ डालोगे, ये सेकंड वाला है आपका, ये वाला। देखो मैं एक काम करती हूँ, पहले नंबर लिख देती हूँ फिर आपको पढ़ के बताती हूँ। पहले में वन, दूसरा वाला फोर्थ सेंटेंस है, तीसरा में फाइव, फिर है सेकंड, ये गलती हो गई, फिर है थ्री, फिर है सिक्स और फिर ये सेवन, ठीक है। सेवेंथ भी पहले से लिखा हुआ है। तो देखो पहला जो हमने डाला है वो क्या है, पहले वाले ब्लैंक में, the poet found a star starfish by the tide pool in the sand, he took in in his hand. उन्हें एक starfish मिली और फिर वो उसे अपने हाथ में पकड़ लिए। फिर जो सेकंड वाला है, जहां पे हमने सेकंड डाला है, वहां पे जो सेंटेंस है उसको पढ़ो।
वो लिखा है the itty bitty starfish was not as big as his thumb. वो जो छोटी सी starfish थी वो उसके थंब जितनी बड़ी भी नहीं थी। The poet felt that the starfish was golden and wet belong to nobody. और वो जो पोएट को क्या लगा कि वो जो starfish थी वो किसी की भी नहीं थी और वो गीली थी और उसका जो कलर था वो गोल्डन था। फिर हमारा थर्ड वाला सेंटेंस देखो, टू के जस्ट नीचे वाला। The poet wanted to take the starfish home from the tide pool and bring it home. तो पोएट क्या चाहते थे, वो starfish को घर ले जाना चाहते थे और फिर वो किसी ऐसे को, वो उस starfish को गिफ्ट करना चाहते थे जिस, जिसको वो बहुत प्यार करते थे, जिनसे वो बहुत प्यार करते थे। ठीक है, फिर थर्ड सेंटेंस टू के जस्ट नीचे वाला। फिर देखो फोर्थ कहाँ है, ये रहा, वन के जस्ट नीचे वाला सेंटेंस है। ठीक है, ये है हमारा वन, तो आप सेकंड वाला पढ़ो। ये है the poet felt that the skin of the starfish began to dry as he went to hold it in his hands. तो उस, उसको क्या लगा पोएट को कि जो स्किन है उस starfish की वो ड्राई होने लगी, सूखने लगी जैसे ही उन्होंने उसे अपने हाथ में पकड़ा। He was afraid that the gift for his favorite person would die if he was away from his special seaside home. उन्हें ये लगा कि अगर वो उनका जो अपने फेवरेट पर्सन को जो गिफ्ट देना चाहते हैं वो तो मर जाएगा अगर उसे अपने घर से दूर रखा गया, मतलब उसके समुद्र से दूर रखा गया। फिर फिफ्थ देखो, फिफ्थ फोर्थ के जस्ट नीचे वाला है। The poet hoped that whoever found the starfish again in the tide pool by the sea would leave him there just like he did without disturbing him. फिर पोएट क्या चाहते थे कि जो भी उस starfish को दोबारा देखे वो भी उन्हें पोएट की तरह ही वहीं छोड़ दे और उन्हें कभी भी डिस्टर्ब ना करे, ताकि वो खुशी-खुशी अपने सी में रह सके, टाइड पूल में रह सके। फिर सिक्स्थ वाला देखो कहाँ है, नीचे सेवेंथ के जस्ट ऊपर सिक्स्थ वाला दिख रहा है। तो the poet ended his last four lines by stating that he had saved the starfish. हम्म, और लास्ट में पोएट ने क्या बताया है कि वो उन्हें घर ना ले जाकर उन्होंने उस starfish को बचा लिया। He felt that it would be the best thing that he could give to his favorite person. और यही वो बेस्ट थिंग है जो कि वो अपनी फेवरेट पर्सन को दे सकते थे। मतलब वो जिससे प्यार करते थे बहुत ज़्यादा, या फिर जो आप लोग हो, किसी की भी बात हो सकती है, वो जिससे आप सबसे ज़्यादा प्यार करते हो, अगर आप चाहते हो कि वो उस चीज़ को देखे तो मर जाएगी तो कोई फ़ायदा है क्या? इसीलिए उन्होंने कहा कि मैंने उस starfish को सेव कर लिया और उससे जिनसे मैं, जिससे मैं इसे गिफ्ट करना चाहता था वो बहुत ज़्यादा खुश हो जाएँगे, तो ये उनके लिए बेस्ट गिफ्ट हो जाएगा। फिर देखो यहाँ पे पोइट अपने ही फेवरेट पर्सन की बात कर रहे हैं, लेकिन ये जो पोएम है ना वो हम लोगों के लिए भी है, क्योंकि इससे हमें सीखने को मिलता है कि हमें जो है ऐसी मतलब एनिमल्स को कभी भी पिंजड़े में बंद नहीं करना चाहिए या अपने घर से दूर नहीं करना चाहिए। तो हम भी उनके फेवरेट पर्सन है, चाहे तो आप इनके बारे में भी लिख सकते हो। फिर लास्ट है, the poet understood that we should not interfere with nature. Poet को ये पता चल गया कि हमें प्राकृतिक चीजों से छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए। The poem teaches us to allow animals to live in their own surrounding. और इस पोएम से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें एनिमल्स को उनके नेचुरल सराउंडिंग में ही रहने देना चाहिए। ठीक है, फिर ये हमने देखो नंबरिंग कर ली 1 4 5 2 3 6 7। अब देखो पेज टर्न करो, यहाँ पे एक फुल पेज खाली दिया गया है, दिख रहा है? अब आपको इसे लाइन से लिखना है, मतलब आपको क्या करना है, जो फर्स्ट सेंटेंस है जिसमें हमने फर्स्ट डाला है उसे सबसे पहले आप लिखोगे, ठीक है, फिर लाइन से लिखते जाना, first second third fourth fifth. फिर सेकंड जो सेंटेंस है मतलब ये वाला उसे लिखोगे, फिर थर्ड सेंटेंस आपको लिखना है, उसके बाद फिर फोर्थ सेंटेंस आपको लिखना है लाइन से, फिफ्थ लिखना है, सिक्स्थ लिखना है और फिर सेवेंथ लिखना है लाइन से। मतलब स्टोरी को ना आपको ये जो इधर उधर हो रखी है उसे लाइन से जमा के लिखना है। तो ये आपका होमवर्क है, इस पे आप एच डब्ल्यू डालो ये वाले पेज पे, ठीक है। ये है page number 34, page number 34 पे एच डब्ल्यू डालो, आपको इस स्टोरी को लाइन से अच्छे से लिखना है। चलो अब आ जाते हैं वर्कशीट 2 पे। यहाँ पे एक स्टोरी है, तो देखो, once upon a time there was an old man who used to go to the ocean to do his writing. एक बार की बात है, एक ओल्ड मैन था, एक बूढ़ा आदमी था, जो कि ना राइटिंग लिखने के लिए कुछ भी जब वो लिखता था तो वो समुद्र के किनारे जाके लिखता था, उसे वहीं लिखना अच्छा लगता था। He had a habit of walking on the beach every morning before he began his work. उसकी आदत थी कि ना वो जब भी अपना काम शुरू करने से पहले ना बीच पे वॉक, बीच पे वॉक करता था, ठीक है, समुद्र के किनारे पे वो वॉकिंग करता था, उसकी आदत थी। जब थोड़ी देर वॉक कर लेता था उसके बाद फिर बैठ के अपना लिखना शुरू करता था। Early one morning, he was walking along the shore after a big storm had passed and found the vast beach littered with starfish as far as the eye could see, stretching in both directions. Hmm. एक बार की बात है, सुबह सुबह जब वो, अ, बीच पे वॉक करने के लिए गया था तो उसने, अ, क्या के बाद अब क्या हुआ था, पिछली ही रात को ना एक बहुत बड़ा तूफान आया था, ठीक है, पानी में बहुत ज्यादा तूफान आया था।
तो उससे क्या हुआ था, तूफान आया था, रात को आया। उसके बाद फिर दूसरे दिन सुबह जब वो वॉकिंग करने के लिए बीच पे गया तो उसने क्या देखा कि बहुत सारी starfish, बहुत सारी starfish जो है ना वो पूरे बीच में बिखरी पड़ी हुई है। क्या हुआ, जब समुद्र में बहुत बड़ी बड़ी लहरें उठने लगी ना तो वो उठा के ऐसे फेंक दी उसको बाहर, सारे starfish को बाहर फेंक दी, बहुत सारे starfish को बाहर फेंक दी। तो पूरे बीच में आके ना वो जो है दूर दूर तक फैले हुए थे। मान लो अगर आप इधर जा रहे हो तो इधर भी, और अगर आप उधर जा रहे हो तो उधर भी, दूर दूर तक starfish फैली हुई थी। ठीक है, तो उसने देखा अरे इतनी दूर दूर तक starfish है। तो वो सब क्या था, वो खुद से तो वापस जा नहीं सकती थी, starfish के पैर हाथ तो होते नहीं है, कोई फिश भी अगर आ जाती है तो वो तो तैरती है ना, वो चल के तो जा नहीं सकती, इसलिए वो लोग वापस जा नहीं पा रहे थे और इसीलिए वो बीच पे ही थे। फिर देखो उन पे थोड़ा थोड़ा पानी पड़ता था जैसे लहरें आती थी, लेकिन वो दोबारा उस पे लौट नहीं पा रहे थे। समझ में आया? फिर देखो, off in the distance the old man noticed a small boy approaching. थोड़ी सी दूर पे उस बूढ़े आदमी ने क्या देखा कि एक छोटा सा बच्चा आ रहा था। ठीक है, As the boy, as the boy walked, he paused so often, and as he grew closer, the man could see that he was occasionally bending down to pick up an object and throw it into the ocean. हम्म, पहले वो बच्चा बहुत दूर था तो ओल्ड मैन को बहुत अच्छे से दिख नहीं रहा था। जैसे ही वो थोड़ा पास आया ना तो उसे क्या दिखा कि वो जो बच्चा था ना वो क्या करता था, थोड़ी थोड़ी देर में आगे आता जाता था, नीचे झुकता था, किसी चीज को उठाता था और ओशन में फेंक देता था। ठीक है, वो छोटा सा बच्चा चलते जाता, झुकता नीचे, किसी चीज को पकड़ता, ओशन में फेंकता, ऐसा वो बार बार करते जा रहा था। The boy came closer still and the man called out. जब वो बच्चा उस आदमी के और पास आ गया, उस ओल्ड मैन के, तो उस ओल्ड मैन ने क्या कहा, उसका नाम, आवाज से आवाज दी उसको। उसने कहा good morning, may I ask what it is that you are doing. तो ओल्ड मैन ने उस बच्चे से कहा कि गुड मॉर्निंग, क्या मैं पूछ सकता हूँ तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो, ऐसा ओल्ड मैन ने पूछा। तो, तो the young boy paused and looked up. वो जो यंग बॉय था, जो छोटा सा बच्चा था, वो अ, रुका और उसकी तरफ देखा। उसने कहा throwing starfish into the ocean, मैं इन starfish को ओशन में फेंक रहा हूँ, समुद्र में फेंक रहा हूँ। The tide has washed them up onto the beach and they can't return to the sea by themselves. उसने कहा कि मैं इन starfish को पानी में फेंक रहा हूँ, ओशन में फेंक रहा हूँ, और क्योंकि वो लहरें जो है उन्हें वो बीच पे ले आई हैं और वो खुद से घर वापस नहीं जा सकते, इसीलिए मैं उनकी हेल्प कर रहा हूँ ताकि और उन्हें पानी में वापस फेंक रहा हूँ।
When the sun gets high, they will die unless I throw them back into the water. हम्म, जब सूरज बहुत तेज हो जाएगा तो वो लोग बहुत जल्दी मरने लगेंगे। ठीक है, जब सूरज जो है बहुत तेज हो जाएगा तो वो लोग बहुत जल्दी मरने लगेंगे और उनके मरने से पहले ही मुझे इन्हें वापस जो है पानी में फेंकना है। The old man replied, but there must be tens of thousands of starfish on this beach. Old man बोलते हैं कि लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे इस बीच में तो मतलब हजारों starfish हैं। I am afraid you won't really be able to make much of a difference. मुझे नहीं लगता, वो बोलते हैं कि लेकिन इस बीच पे तो हजारों starfish हैं, तो मुझे नहीं लगता कि तुम किसी को भी कोई मतलब ज्यादा फायदा होगा। ठीक है, इससे तुम कोई चीज डिफरेंस मतलब कोई ना बदलाव ला पाओगे, ऐसा वो ओल्ड मैन कहते हैं। तो फिर क्या हुआ, द बॉय बेंट डाउन, फिर भी वो लड़का फिर से नीचे झुका, picked up yet another starfish, उसने फिर से एक starfish उठाई और उसके बाद फिर उसे पानी में जितना दूर हो सका उतना दूर फेंका और उसके बाद फिर उस ओल्ड मैन की तरफ मुड़ा और उसकी तरफ स्माइल करते हुए बोला कि लेकिन it made a difference to that one, लेकिन मैंने इसके लिए तो ये बदल दिया। तो इसका मतलब आप समझ रहे हो कि अगर आपको ऐसा लगे कि आप बहुत सारे लोगों की मदद नहीं कर सकते, ठीक है, अगर आपको पहले लग गया कि आप बहुत सारे लोगों की हेल्प नहीं कर सकते, उस चक्कर में आपने किसी एक की भी हेल्प नहीं की, तो ये तो गलत हो गया ना। अगर आप एक की हेल्प करते तो किसी एक आदमी का तो फायदा होता ना। तो यहाँ पे वो बच्चा वही कर रहा था, वो उसने कहा कि मतलब सी-, ठीक है, मैं मानता हूँ कि मैं सबकी मदद नहीं कर सकता, लेकिन मैं कुछ की तो कर सकता हूँ ना, कुछ जाने तो बचा सकता हूँ ना। इसलिए उसने जितना हो सका उतनी starfish को उठाया और उन्हें पानी में फेंक दिया ताकि वो जितनी जानें बचा सके वो बचा ले। तो हमें पहले से ही ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि हम सबको तो नहीं बचा सकते, बड़ा नहीं देखना चाहिए कि हम सब तो नहीं कर सकते तो छोड़ो एक को भी क्यों करें। उसका कहने का यही मतलब है कि आप जितना कर सकते हो आप उतना एटलीस्ट करो। आया समझ में? तो ये थी हमारी स्टोरी जिसमें हमें हेल्प करना सिखाया जाता है कि आप चाहे वो जानवर हो चाहे इंसान हो कोई भी हो, सबकी हमें हेल्प करनी चाहिए। फिर यहाँ पे है फर्स्ट क्वेश्चन है, do you agree with the boy who tried throwing as many starfish as he could back into the sea, or do you think that the other fish are going to die anyway, so just saving one or two wouldn't really matter? Hmm. यहाँ पे आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि क्या वो जो लड़का कर रहा था कि वो जितनी starfish फेंक सकता था उतनी फेंकते जा रहा था, वो ये सही कर रहा था, या आपको भी यही लगता है कि सबको तो वो बचा नहीं सकता तो उसे बस छोड़ देना चाहिए था? आपको जो सही लगता है उसे आपको यहाँ पे लिखना है। क्या आपको लगता है कि वो बच्चा सही कर रहा था, क्या आपको लगता है वो ओल्ड मैन जो बोला वो सही बोला? तो आपको जो सही लगे आप अपने हिसाब से इसका आंसर लिखेंगे कि आपका एच डब्ल्यू है। ठीक है, वर्कशीट 2 पूरा आपका एच डब्ल्यू है, इसके क्वेश्चन आंसर आपको खुद से लिखने हैं।
नेक्स्ट देखो, Does the boy in the story teach us to be good leaders? हाँ, क्या जो लड़का इस स्टोरी में है वो हमें एक लीडर बनाना सिखाता है? मतलब बाकी लोग जो हैं, हो सकता है कि उस लड़के को देख के आपको लगा होगा ना कि हाँ वो जो कर रहा था वो सही कर रहा था, और हो सकता है आप भी सोचते कि अगर आप उनके साथ रहते तो आप उसकी हेल्प करते। तो वो एक गुड लीडर है ना, मतलब वो लोगों को अच्छा काम करने के लिए प्रेरित कर रहा है ना, अच्छा कुछ सिखा रहा है ना। तो क्या आपको लगता है वो एक लीडर था? अगर था तो आप हाँ लिखेंगे, और क्यों आपको लगा कि वो गुड लीडर था ये भी आपको लिखना है, ठीक है। और नहीं था लगता है तो फिर आप छोड़ दीजिए, नो लिखिए, उसका भी रीजन दीजिए क्यों आपको लगता है वो अच्छा लीडर नहीं था। फिर third, What would happen to the starfish if everyone just ignored them and left them on the sand? क्या होता उन starfish का अगर हर कोई उन्हें सिर्फ ऐसे ही इग्नोर कर देता और उन्हें सैंड में ही छोड़ देता, तो उन starfish का क्या होता? बताइए क्या होता? आपने अभी अभी पढ़ा, अगर सब लोग छोड़ देते तो क्या होता? जब सूरज जो है ऊपर आता तो वो लोग मर जाते। तो आपको इसे अपने वर्ड्स में अच्छे से लिखना है। फिर fourth, what might happen if some people join hands in doing good deeds? हम्म, क्या होगा अगर कुछ लोग मिलके एक अच्छा काम करने लगे, लोग आपस में मिल जाएं और कोई अच्छा काम करने लगे तो इससे क्या होगा, ये आपको बताना है। तो इससे जब कोई अच्छा काम करेंगे तो पूरी सोसाइटी के लिए, आसपास के लोगों के लिए चीजें अच्छी होंगी ना, तो किस तरीके से अच्छी होंगी ये बातें भी आपको लिखनी है। Fifth, what did you learn from the story of the boy and the starfish? इस स्टोरी से आप क्या सीखते हैं आपको यहाँ पे बताना है। बॉय एंड starfish जो स्टोरी हमने अभी अभी पढ़ी उसे आप क्या सीखते हैं आपको बताना है। मैंने आपको बता दिया है, ठीक है, मैंने हिंट कर दिया है उस स्टोरी में ही, तो इसको आपको अपने हिसाब से अपने वर्ड्स में लिखना है। अब देखो integrated activity. Starfish lives in a sea. Starfish sea में रहती है। It is not a fish but we still call it a starfish. ये एक फिश नहीं है, ठीक है, starfish फिश नहीं है, आप पता करना ये क्या है, लेकिन फिर भी हम इसे starfish कहते हैं। अब आपको काम दिया जा रहा है कि यहाँ पे आपको अलग-अलग टाइप के फिशेस के नाम लिखने हैं, ठीक है। ये आपको स्पेस दिया गया है इंटीग्रेटेड एक्टिविटी में, जितने टाइप के फिशेस के आप नाम जानते हो, जान सकते हो, चाहे इंटरनेट से, चाहे अपने घर में पूछो, पेरेंट्स से पूछो, जितने टाइप के फिशेस आप अलग-अलग जानते हो, देखते हो, उन सभी के नाम आपको यहाँ पे लिखना है। ये भी आपका होमवर्क है। इंटीग्रेटेड एक्टिविटी का फर्स्ट वाला भी होमवर्क है।
ये भी होमवर्क, ये भी होमवर्क। अब देखो फन टाइम में आ जाते हैं। जैसे उसने starfish के लिए क्या यूज किया था, हमने पढ़ा था ना, उन्होंने starfish के लिए यूज किया था इट्टी बिट्टी, उन्होंने कहा था ना इट्टी बिट्टी starfish. वैसे ही स्पाइडर के लिए क्या होता है, ठीक है, तो हमने देखा इट्टी बिट्टी starfish के लिए होता है, यहाँ पे लिखा भी हुआ है, आप पढ़ लें अच्छे से। तो second, incy wincy, incy wincy spider, ठीक है, स्पाइडर के लिए यूज होता है इंसी विंसी, जल्दी से लिखो। फिर I am a blank tea pot, I am a little tea pot, ये बहुत पुरानी पोएम्स है। Short and snout, I am a little tea pot, short and snout. Fourth, the wheels of the bus go round and round, round and round, the wheels of the bus go round and round. Three blank mice see how they run, तो ये सारी पोएम्स है। Three blind mice see how they run. फिर है ब्लैंक कैट, तो फर्स्ट वाले में आप कैपिटल लिखोगे ना, सेंटेंस शुरू हो रहा है। Pussy cat, pussy cat, where have you been. So ये आपको लिखना है, जल्दी से लिखो। सो डियर स्टूडेंट्स, इसी के साथ ही हमारा ये चैप्टर कंप्लीट होता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ठीक है शेयर भी करें। So thank you very much, हमारा चैप्टर कंप्लीट हो चुका है। Bye bye.